नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है dharam rahasya नाम के चैनल पे। मैं आज आपको एक बात बताता हूँ कि कैसे जो ज़्यादातर पूछते हैं कि कर्ण पिशाचिनी सिद्धि कैसे की जाए, उसमें क्या क्या होता है, क्या नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे एक प्रत्यक्ष अनुभव मेरे स्वयं के पिता का दे रहा हूँ, जो आज से लगभग काफ़ी साल पहले का है, सन 2000 से पहले का है, ये 2001 से पहले का है। तो उस समय जो जो कुछ हुआ मैं आपको उनका जो उन्होंने मेरे पिता ने मुझे बताया और मैंने स्वयं और मेरे पूरे परिवार ने जो अनुभव किया था वो सब मैं आपको बताऊंगा। ये सन 2000 उस समय हाई स्कूल भी मेरा नहीं हुआ था, तब की ये बात है। तो हम लोग <clears throat> पिताजी जो मेरे हैं वो चिकित्सा अधिकारी थे और उत्तराखंड में यूपी से उनका जो है ट्रांसफ़र हुआ था, तो वो वहाँ रहते थे। तो एक जगह ऐसी थी कि वहाँ पे हॉस्पिटल जो दिया गया था वो अभी नया नया बना था और वो हॉस्पिटल ऐसी जगह बन गया था जहाँ कब्रिस्तान है, क्योंकि वहाँ पे जगहें कम होती हैं, बहुत छोटी सी जगह होती है, पहाड़ों की कटिंग होती है, सीढ़ीनुमा खेत होते हैं। तो ऐसी जगह सरकार ने चुन ली थी जहाँ पे जो है एक पहले से कब्रिस्तान था, लेकिन जगह खाली होने की वजह से उस जगह पर हॉस्पिटल बना दिया गया था। तो हॉस्पिटल बनाने की वजह से हम लोगों को वहीं पर रेजिडेंस मिल गया और हम लोग वहीं पर रहने लगे। तो जैसा कि मैंने बताया था कि शुरुआत में ही इस चीज़ का अनुभव बहुत लोगों को पाते है। इससे पहले की मैं कहानी भी आपको बताऊंगा कि कह इससे भी पहले मेरे पिताजी को एक अनुभव हुआ था प्रे, प्रेतनी का, वो रामनगर की बात है, लेकिन वो मैं आपको किसी और दिन बताऊंगा। फिलहाल मैं यहाँ पे कर्ण पिशाचिनी के ही बारे में बताता हूँ। तो किताबों में लिखे हुए जैसे पुराने समय में ज्ञान मिल जाते थे, तो हम लोग ऐसी किताबें ज़्यादातर इंटरेस्टिंग होकर पढ़ते थे। मेरे ताऊ जी, पहले भी बता चुका हूँ, मेरे ताऊ जी बहुत ज़्यादा ऐसे देहाती पुस्तक भंडार वगैरह से यहाँ से पुस्तकें से जो जो चीज़ें मिलती थी वो ले आते थे। तो मैंने वो चीज़ें वहीं से प्राप्त की, किताब ले ली थी और किताब लेके मैं यहाँ उत्तराखंड पढ़ने के लिए ले आया था। तो फिर एक दिन मैंने पापा से पूछा कि पापा यार इसमें तो देखिए लिखा हुआ है कि एक यक्षिणी जो है वो हज़ार स्वर्ण मुद्राएं देगी अगर आप सिद्ध हो जाए, और सारी इच्छाएं बताएगी और साथ साथ जो है आपके कान में आके सभी प्रश्नों का हल करती है, तो क्यों मैं कर लूँ क्या पापा? तो पापा ने कहा नहीं, ऐसा है कि तुम मत करो, तुम माता जी की पूजा करो और अगर करना होगा तो मैं देख लूँगा, मैं करके देख लेता हूँ। तो बच्चे की जिद के आगे उनको भी उन्होंने सोचा कि चलो यार करके देख लेते हैं, क्या पता ऐसी चीज़ें होती हैं कि नहीं होती हैं, वो हैं तो फिर कैसी हैं। इस अनुभव के आधार पर उन्होंने साधना करना शुरू कर दिया। ये अच्छी बात ये नहीं उसमें रही कि शायद ये सिद्धि नहीं मिलती उन्हें पापा को, लेकिन चूंकि वो जगह ही कब्रिस्तान था, जला लाशें जलती थी, वहाँ पर हम लोग छोटे छोटे जब थे तो खोदते थे तो वहाँ पे हड्डियाँ आदमी की निकलती थी। इससे बिल्कुल कंफर्म था कि यहाँ कभी ना कभी जो है मुर्दे जलाए जाते होंगे। बहुत साल पहले यहाँ मुर्दे जलाना बंद हो गया होगा। तो वो ऐसी जगह स्वभाव सुनाओगे कि स्वयं ही शमशान में आदमी साधना साधना कर रहा है या बन गए ऐसी साधना का सिद्धांत कि हाँ यहाँ पे साधना हो रही। तो फिर पिताजी ने मेरे कहा कि ठीक है मैं करता हूँ। माला वाला का कोई ज्ञान नहीं था तो कम ये जो राजमा के चावल, राजमा के जो बड़े बड़े दाने होते हैं वो उन्होंने ले लिए और कहा कि चलो इसी से ही जाप करेंगे, गिनती पता नहीं चल पाएगी वरना कितना है। उस किताब में लिखा था एक हज़ार आठ बार रोज सुबह शाम करिए। तो हमारे पिताजी ने वही किया, एक हज़ार आठ दाने राजमा के ले लिए, आधा किलो के करीब, डेढ़ डेढ़ किलो था। मम्मी गुस्सा रही थी, मम्मी कह रही थी क्या क्या करने जा रहे हो, मतलब ये बेकार की चीज़ों के चक्कर में पड़ रहे हो। और सबको पता था कि साधना करने आ रहे हैं और जहाँ पर मेरा हम लोगों का पूजा स्थान था उन्होंने वहीं पर किया। लेकिन यही बड़ी बात बड़ी बात है कि कि वो जो थी वो जगह ही शमशान थी, इसलिए ये सब कुछ संभव हो सका। तो फिर क्या हुआ आगे कि फिर उन्होंने पापा ने हमारी साधना शुरू की और राजमा के एक, एक बार मंत्र पढ़ते थे और उसके बाद एक राजमे का चावल का दाना जो है, राजमा का जो दाना होता है उसको एक रख देते थे, फिर एक बार पढ़ते थे, फिर एक बार रख देते थे। इस तरह से रखते रखते एक हज़ार आठ वो कंप्लीट करते थे। तो एक हज़ार आठ दाने जो थे वो रखे हुए थे। तो मतलब कहने का ये है कि बिना माला के उन्होंने इस साधना को शुरू किया और उसका जाप किया। अब साधना के दिन बीतते गए, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन होता गया, समय बीतता चला गया, लेकिन अब कुछ नहीं हो रहा था। और 21 दिन की साधना लिखी थी, 20 दिन तक कुछ भी नहीं हुआ, मतलब कोई अनुभव नहीं उन्हें, ना उन्होंने ऐसा कुछ कहा। लेकिन एक होता है कि हाँ एडवेंचर है, तो उन्होंने भी है करना शुरू किया। शाम का वक्त था, छः बजे बज रहे थे, इक्कीसवां दिन था वो, तो लगभग आधी जाप वो कर चुके थे और हम पीछे <clears throat> उन्हीं के सामने बैठे हुए जो है किताबें पढ़ रहे थे। मैं था, मेरे भैया थे और मम्मी पापा, मम्मी थी और बहन भी थी। तो ये सब चारों पांचों लोग अपने देख रहे थे। तो हम लोग पीछे बैठे हुए थे, ताऊ जी के लड़के आए थे वो भी साथ में थे। हम लोग उसी कमरे में ही थोड़ी दूर पे वहां से बैठे हुए थे और देख रहे थे। अब हुआ क्या कि हम लोग जो है आधा घंटा के तो पूजा के बाद हमको ऐसा लगा कि पापा जी जो है थोड़ा जो है हिलने डुलने से लगे हैं। तो फिर थोड़ी देर तो हिलते डुलते रहे, उसके बाद एकदम से वो जहाँ पर पूजा करते थे वहां पर दो जो थी अलमारियां थी, एक अलमारी दाहिनी तरफ थी और एक अलमारी बाईं तरफ थी और बीच में पूजा घर बना हुआ था। तो इस तरह से बैठते थे कि पूजा जो घर का जो जो अलमारियाँ थी वो उसकी थी बनी हुई, तो मतलब अगर उनको अगर आप हाथ वाथ मारोगे तो काफ़ी तेज़ी से आवाज़ आती थी। तो उन्होंने बहुत ही तेज़ी में पूजा करते करते हाथ मारना शुरू कर दिया और गुस्से से पागल होके मतलब इधर वाले को मारा हाथ, उधर वाले को मारा और पूजा करते रहे और बहुत जोर जोर इधर मार रहे हाथ, उधर मार रहे हाथ। हम लोग एकदम घबरा गए, हमने सोचा ये क्या हो रहा है, ये पापा को एकदम से क्या हो गया ये। और पापा ने पूरी मतलब मुझे लगता है मुझे सब सारी ताकत लगा के वो मुक्के चलाए थे, तो भड़ा भड़ भड़ा भड़ भड़ा भड़ इस तरह की बहुत तेज आवाज़ हुई और हम सब पीछे से देख रहे हैं उन्हें कि ये सब क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, कहीं पापा जी पे कुछ गुर्ज नहीं हो गया, गलत चीज़ तो नहीं कर रहे थे, कुछ ज़्यादा गड़बड़ हो गया हो जिसकी वजह से। तो फिर क्या हुआ कि हम हम लोगों ने कुछ देर शांत रहे, हमने कहा कुछ नहीं करने की जरूरत, देखिए क्या होता है। तो लगभग एक हज़ार आठ दाने जैसे उनके पूरे हो गए। उसके बाद वो चुपचाप उठे और उठने के बाद फिर वो घर कमरे से बाहर निकले और उन्होंने जो है बाहर जाके थोड़ी देर खुले हवा आकाश में जो है सांस ली, थोड़ा सा बाहर आ गए। मैं पीछे पीछे उनके चला गया। मैंने कहा यार पापा जी अभी कुछ बोले नहीं, देखते हैं क्या होता है, पूछ लूँ जा कर के इनसे कि क्या हो रहा है, क्या मतलब है, क्या चीज़ है, ऐसा क्या हुआ है जो अभी। तो मैं गुपचुप से तरीके से उनके पास गया थोड़ी देर, तो मैंने कहा पापा क्या हुआ, अ, मतलब सिद्धि मिली, सिद्धि उद्धि मिल गई क्या आपको, या आप इतनी जोर की क्यों इधर उधर हाथ पाँव मार रहे थे? तो कहने लगे अच्छा बेटा चुप रहो, अभी एक घंटे बाद मैं तुमको बताऊंगा। तो लगभग एक घंटा थोड़ी देर शांत हो गए, चाय वाय उन्होंने पी। उसके बाद फिर मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया, क्योंकि नए अनुभव थे, वैसे बताना नहीं चाहिए। आज मैं जानता हूँ कि कोई भी अनुभव हो, कोई भी सिद्धि हो, और यही वजह रही कि बाद में पापा जी के हाथ से वो सिद्धि चली भी गई थी। लेकिन जो अब नए नए थे तो हमें कुछ पता नहीं था, तो पापा ने भी उस चीज़ को बाद में राज खोल दिया और बताया पूरा पूरी बात कि क्या हुआ था। तो वो बताते हैं कि मैं जब जाप कर रहा था तो सामने से पहले तो मुझे लगा कि मैं यहाँ पर नहीं रह गया हूँ, धीरे धीरे गायब हो गया है सब कुछ, दुनिया सब कुछ गायब हो गई है और एक सच्चे या असली जो शमशान होता है मैं वहाँ पर बैठा हुआ पूजा कर रहा हूँ। और करते करते सामने से बहुत ही भयानक आवाज़ के साथ में एक चुड़ैल सी आई और वो उसके बहुत ही बड़े बड़े दांत थे कि लगभग बता, बताते हैं कि चालीस चालीस फुट के लंबे दांत उसके थे, मुंह बहुत बड़ा था, बहुत भयानक था, बहुत ही जला हुआ सा था। मैं फोटो डालूंगा, हालांकि वैसी तो नहीं है लेकिन उससे कई हजार गुना ज़्यादा खतरनाक तरह की वो थी, पापा बताते हैं। और वो पूरे वेक्स के साथ पापा के शरीर के ऊपर आ रही थी। तो जब पापा के शरीर के ऊपर आने लगी तो पापा जी घबरा गए और इस वजह से उन्होंने हाथ पांव चलाए, इधर भी हाथ उधर हाथ, इधर हाथ उधर हाथ चलाए, बहुत तेजी से उन्होंने हाथ चलाया और बताया। और इस और हम लोगों ने सोचा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, तो वो असल में इस वजह से हाथ चला रहे थे।
अब क्या हुआ कि उसके बाद वो, क्योंकि हम कुछ ना कुछ पहले से माता जी के मंत्र को जाप करते थे, तो वो जो है जब बिल्कुल शरीर के नज़दीक आ गई तो एकदम से रुक गई और फिर फिर वो बोली कि कि क्या चाहते हो, क्या इच्छा है तुम्हारी? और तो पापा ने कहा कि अब मैंने तो कुछ जानता नहीं था, आप, आप जो है अगर आप मुझसे सिद्ध हो जाओ तो ठीक है। तो उन्होंने कहा कि आपने जो है पहले से साधनाएं जो कर रखी हैं उस वजह से मैं आपको जान से नहीं मार सकती हूँ, लेकिन फिर भी फिर भी मैं आपको जो है सिद्धि प्रदान करती हूँ, लेकिन ये सिद्धि अब हम तभी होगी जब मैं आपके साथ भोग करूंगी। तो पापा के सामने उसने जो है प्रस्ताव रख दिया, तुरंत ही भोग का प्रस्ताव रख दिया। और ये बात पापा ने मुझे बता दी थी, क्यों हालांकि बता ही नहीं चाहिए, कहते हैं कि बेटे बाप के बीच कुछ वो होना चाहिए, लेकिन फिर भी उन्होंने बताया कि उसने उसने ऐसी शर्त रखी। तो मेरे पिताजी ने कहा नहीं, वो कि मुझे जो है तुम्हें इस रूप में नहीं पसंद करना है, अगर तुम आना ही चाहती हो तो तीन रूप उन्हें पता थे, तीन रूप में। तो उन्होंने कहा कि अब माँ के रूप में आप आ जाओ। तो माँ के रूप में आ जाओ की बात जैसे ही उन्होंने कही तो माँ के रूप में आने के लिए तो तैयार हो गई। और जैसे ही पापा ने कहा तो तुरंत जो है हमारी जो दादी जी थी उस समय वो नहीं रही थी, और तो वो उसी रूप में बिल्कुल दादी जी के ही रूप में हमारी वो प्रकट हो गई पापा जी के सामने। और फिर उसने जो है कहा कि ठीक है तो लेकिन मैं तुम्हारे पास केवल और केवल अब जो है अपनी शक्ति का जो है दसवीं फीसदी हिस्सा ही दूंगी, नब्बे फीसदी हिस्सा मैं आपको नहीं दूंगी, क्योंकि अगर तुम मुझे पत्नी के रूप में स्वीकार करते तो मैं सौ फीसदी देती, लेकिन तुमने मुझे माँ के रूप में स्वीकार किया है तो मैं सिर्फ दस फीसदी तुमको ही अपनी सिद्धि का हिस्सा प्रदान करूंगी। अब पापा ने कहा चलिए ठीक है, कोई नहीं, कुछ नहीं मिलने से अच्छा है। अब पापा को नहीं मालूम तो कितनी कौन ताकतवर होती है क्या नहीं होती है। तो उसने कहा ठीक है। तो और बाकी उसने शर्त रखी कि जो है मैं आपके पास आऊंगी, लेकिन सुबह सुबह करीब वो आती थी सात बज के पाँच मिनट से लेकर और सात बज के पाँच मिनट तक, और शाम के वक्त भी यही टाइम था, शाम को छः बज के पचपन मिनट से और वही सात बज के पाँच मिनट के बीच में ये हमेशा आती थी वो। और तो पापा जी जो थे ऐसे समय में वो निकल जाते थे बाहर थोड़ी दूर के लिए और बिल्कुल खल अकेले में खड़े हो जाते थे, थोड़ी देर बिल्कुल खड़े रहते थे। कुछ दिन तो ये चलता रहा, उसके बाद फिर वो जो है हम लोगों का जो अब अनुभव शुरू होता है, तो मैं आपको अब अनुभव बताता हूँ कि क्या क्या अनुभव हुए और कैसे अनुभव से ये लगता था कि हाँ ये सिद्धि सच में है। तो हमारी जो छत थी उसमें एक नियम था कि ये मंत्र था, वो मंत्र थोड़ा अलग था, जो मैंने सिद्धि में दिया है वो वाला मंत्र नहीं था, वो मंत्र थोड़ा अलग है।
तो तो वो जो है वो मंत्र मैं यहाँ पढ़ूँगा नहीं, लेकिन वो जो मंत्र था उसमें ये लिखा था कि आपको जो खाने का जो पहला निवाला है, उस निवाले को आपको अपनी छत पे डालना होता है, रात को अपना पहला भोजन उसी को देना होता है। तो वो रोज रात को जो है अपने जो टुकड़ा होता था खाने का पहला, वो उसे छत पर फेंक देते थे। तो छत पे फेंकने के बाद में हम लोग, मतलब मैं आपको सौ फीसदी बता रहा हूँ, हालांकि वो टीन की छतें होती थी उस ज़माने में, तो टीन की छत होने की वजह से जो है आवाज़ सुनाई पड़ती थी। मैं सौ फीसदी आपको ये बात कह रहा हूँ कि हम लोग बाकायदा किसी के चलने की आवाज़ छत के ऊपर सुनते थे पूरी तरह से। ये कोई मजाक नहीं है, मैं बिल्कुल सच बात आपको बता रहा हूँ कि सौ फीसदी सुनाई पड़ती थी। और सिर्फ मुझे नहीं, मेरे भाई, मेरी मम्मी, मेरी बहन, मेरे लोग जितने भी वहाँ पे ताऊ जी के लड़के और और जो कई लोग मेहमान भी हमारे घर में जब आए होते तो वो सब तक उन्होंने सबने सुना है। और ये चीज़ बिल्कुल सामने घटित होती थी कि कोई ऊपर छत पे चल रहा है, जैसे चलने पर आवाज़ आती है उसी तरह से बिल्कुल आवाज़ आती थी। तो वो भोजन लेने आती थी। कहने का मतलब पापा जी कहते थे कि वो अपना जो प्रत्येक दिन का भोजन है वो उसे देना जरूरी है, वो उसी को लेने के लिए वो आती है। तो हम लोग तो इस बात से बहुत डरते थे, बिल्कुल घबरा से जाते थे कि देखिए इस समय जैसे थोड़ी देर डाला, लगभग पंद्रह दस पंद्रह मिनट होते थे, उसके बाद पूरा छत पे चलने की आवाज़ और वहाँ से उसको सुनाई पड़ने की आवाज़ आती थी कि हाँ वो लेने आई है अपना भोजन। तो अपना भोजन वो लेकर के जाती थी। अच्छा, तो फिर कुछ दिन तो इस तरह बीतते रहा। इसके बाद क्या हुआ कि हमारे जो पिताजी थे उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि यार मुझे कान में फुसफुसाहट से आती है और जो है मुझे लगता है जैसे कि वो कुछ कहना चाहती है। तो कहने की बात शुरू धीरे धीरे शुरू हो गई। अब चूंकि नई नई सिद्धि होती है तो कुछ कमियां भी आती हैं आदमी में, ऐसे ही मेरे पिताजी में भी था। उन्होंने उस चीज़ को कहना शुरू कर दिया बहुत लोगों में कि मैं यार तुम मुझे से कुछ पूछो यार, पूछो यार मुझसे कुछ, मैं तुमको बताऊंगा, तुम जो भी पूछना चाहते हो मुझसे पूछो। तो धीरे धीरे करके जो है हॉस्पिटल में मरीजों की कम और जो है क्या बोलते हैं इस सब चीज़ों के जो लोग होते हैं उनकी ज़्यादा लोग आने लगे। तो उसी में से एक पहला केस आया था, वो एक लड़का था, बिल्कुल थोड़ा सा पागल सा दिख रहा था। वो उसके पिताजी उसको लेके आए थे, काफ़ी अमीर थे वो, लेकिन अपना लड़का जो था थोड़ा सा हिला डुला सा एकदम से था। तो वो आया और बहुत से लोग वहाँ बैठे हुए थे उस समय, और मैं सामने मेरी घटना है, मैंने देखा कि वो आया है और उसने वो आए पापा जी के सामने बैठे, उन्होंने पूछा कि ये इसको जो है हमें लगता है कुछ ऊपरी चीज़ हो गई है, डॉक्टर साहब आप बताइए कि इसके लिए क्या किया जाए, ऐसा क्या किया जाए इसमें जो है इसको कुछ सुधार हो। तो पापा ने फिर मंत्र जपा और तुरंत पूछा, तो ये पता लगा कि इसने जो है ये लड़का जो है ये और ये कई लड़के जो है क्रिकेट खेल रहे थे और क्रिकेट खेलते खेलते इसको लेटरिन लगी और ये जो है जाकर के एक मज़ार जो थी उसे पता नहीं था, वो गलती से उस मज़ार के ऊपर लेटरिन कर दिया।
अब चूंकि वो ज़मीन के अंदर थोड़ा मजार रही होगी किसी की, तो इस वजह से जो है वो लेटरिन जो है वो ठीक मजार के ऊपर करके आ गया। इस वजह से पीर जो भी था वहाँ पे वो एकदम से नाराज हो गया था उस पर, और वो उसने उसे जान से मारने की सोच ली थी। धीरे धीरे करके पागल उसे कर ही दिया था, उसे मारने की सोच ली थी। ये बात हम लोगों को पता लगी और ये बात उन्होंने बताई मुंह पर कि ऐसे ऐसे हुआ था, ये ये तारीख थी और इस दिन। तो हम बिल्कुल अचंभित थे, यार बाबा जी तो यार गजब क्या क्या कह दे रहे हैं, ये तो हम तो सोच भी नहीं पा रहे हैं ये क्या चीज़ें इन्होंने कह दी अभी। और फिर ये बात बिल्कुल सही निकली और उन्होंने फिर कहा कि ऐसा कीजिए कि आप जो है 108 नारियल जो है काली माता के मंदिर में तोड़िए जा करके, और एक एक बार जो है हर बार माफ़ी मांगी, तो 108 बार अगर आप तोड़ेंगे तो जो है पीर बाबा का असर जो है उसके ऊपर से हट जाएगा। तो उन्होंने वही किया और लगभग 6-7 दिन ही बाद वो लड़का बिल्कुल सही होकर के आ गया। तो ये पहली घटना थी और इसके बाद बहुत कुछ हुआ ऐसा। तो मैं खैर अब एक पार्ट में कितना ज़्यादा डालूंगा, इतना बता दिया फिलहाल, और आगे इसके आगे के पार्ट में बताऊंगा क्या क्या हुआ और इस सिद्धि का केवल लेवल कितना ताकतवर होता है, ये कहाँ तक जाती है, इसकी संभावनाएं और शक्तियां कितनी ज़्यादा हैं, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो ये सब अब आगे की वीडियो में कभी किसी और दिन, फिलहाल आप इतने ही। अगर आपको ये जो प्रत्यक्ष अनुभव मेरे पिता का है वो आपको अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपका दिन मंगलमय हो। और सोचता हूँ कि जो भी साधना लोग करने जा रहे हैं बिना किसी गुरु के ना करें, खतरे बहुत ज़्यादा हैं। ऐसा नहीं कि बिना साधना, क्योंकि मैंने जितने भी अनुभव हुए हैं मैंने बिना गुरु किए शुरुआत में साधनाओं में सिद्धि प्राप्त की है और मेरे पिताजी ने भी सिद्धि ऐसे ही प्राप्त कर ली थी। लेकिन मेरा ये कहना है कि गलती से भी ऐसा ना करें, क्योंकि कभी-कभी ऐसे बहुत से लोग हमको मिले हैं जिन लोगों ने साधनाएं की और उसके बाद पागल से हो गए। कई लोग ऐसे थे, जैसे मोहम्मदा वीर के कई लोग थे, उन्होंने वो पागल ही हो गए वो साधना करते करते। कर्ण पिशाचिनी के भी ऐसे कई लोग थे जिन्होंने अपने हाथ पैर तुड़वा लिए। तो इसलिए ऐसी साधनाओं को करने से पहले जो है जरूर सोच लें एक बार कि हमें बिना गुरु के मत करिए। ये मैं आपको एक सलाह इस पे जरूर देना चाहता हूँ, क्योंकि साधना जितनी सरल दिखती हैं उतनी होती नहीं है। इसलिए अब आप जो है आज से आपसे विदा।